देखिए cost account के सिर्फ कितने दिन बचे हैं, कब है भाई साहब आपके cost account का एग्जाम? ऑनर्स वालों का पहले हम बात कर रहे हैं तो ऑनर्स वालों का तो पंद्रह को है, प्रोग्राम वालों का तो लंबा, मतलब लगभग लगभग बीस बाईस दिन। प्रोग्राम वाले कोई चिंतित ना हो, टेंशन सबसे ज्यादा है ऑनर्स वाले बच्चों को, थोड़ा सा ज्यादा है स्ट्रेस है, और वो भी स्ट्रेस क्या है, हर बार बच्चा यही पूछता है सर क्या प्रैक्टिस करें, कैसे करें, एक बार वो भी डिस्कस कर लेते हैं। मुझे एक मिनट का समय दीजिएगा, मैं पूरे सिलेबस को डिस्कस नहीं करूंगा इसमें, मैं मात्र आपके साथ इतना डिस्कस करना चाहता हूं कि आपको क्या-क्या पढ़ना चाहिए पहले, ताकि आपका जो बच्चे अगर सोच रहे हैं ना कि बहुत कम समय बचा हुआ है कैसे करें, तो देखो जो बच्चे स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं उनको तो कोई दिक्कत नहीं, वो तो रिवीजन करेंगे और उनको भी रिवीजन कैसे करना है वो भी देखेंगे। और जिन बच्चों ने अभी तक कुछ भी मतलब कि बहुत कम पढ़ा हुआ है उनके लिए भी कैसे कैसे टाइप से किस तरीके से तैयारी करना है, मैं सारा एक बार प्लान बता दूं जो मैं सोच रहा हूं आप सभी के लिए। सबसे पहला चैप्टर आप कॉस्ट शीट करेंगे, और वन शॉट वीडियो मैंने बोला था लेकिन ना एप्लीकेशन पे अपलोड ही नहीं हो पा रहा, पांच जीबी का लिमिट है वो, तो हम उस पर कोशिश कर रहे हैं। बाकी मैं लिंक उसके अंदर पूरा एकदम कस्टमाइज करके एक वर्ड की फाइल डाल दूंगा क्लिकेबल लिंक से, जो कि आपको मिल जाएगा। कॉस्ट शीट के अंदर आपके न्यू वाले मेथड से, तो एक क्लास मैं इसका लेने वाला हूं जिसके अंदर मैं दो सवाल करा दूंगा, टू क्वेश्चंस। आप पहले पुराने वाला मेथड आपको जब आता होगा तो, तो न्यू वाला आएगा, ठीक है। इसके बाद हमें दूसरा चैप्टर कौन सा करना चाहिए सर, एक तो इसी से रिलेटेड कौन सा है, कॉस्ट रिकंसिलेशन स्टेटमेंट कर लीजिए। बच्चा कमजोर है, दिमाग ज्यादा नहीं चलता, तो वो क्या करें सर, वो कर ले कौन सा चैप्टर, मटीरियल कर ले। मैं इसलिए कह रहा हूं कुछ बच्चों का न्यूमेरिकल में होता नहीं इतना मन, या आपने पहले अच्छे से अकाउंट्स पढ़ा नहीं है, तो अपने आप को एक्सपेक्ट करिएगा, मतलब कि एक्सेप्ट करिएगा कि भाई हाँ नहीं हो रहा तो हम वो चैप्टर को स्विच करके कर लें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो आपको पहले नंबर पे ये करना है, दूसरे नंबर पे इन दोनों में से चॉइस कर लीजिए, दोनों ही चैप्टर इंपॉर्टेंट है सर, ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि इससे सवाल ना पूछा गया, दोनों ही चैप्टर इंपॉर्टेंट है और दोनों से ही सवाल पूछे जाएंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं पूछे जाएंगे। मार्किंग का डिपेंड करता है, कई बार नब्बे का पेपर आता है, कई बार सौ का आता है, कई बार पिछहत्तर का आता है, तो उसके हिसाब से दे देते हैं, लेकिन आएगा दोनों चैप्टर। अब देखिए दोनों चैप्टर का मतलब, अब देखो या तो कॉस्ट शीट आ जाएगा तो ये वाला नहीं आएगा, ये आ गया तो ये नहीं आएगा, ये वाला चैप्टर जरूर आएगा। तो आपको दो चैप्टर इससे पक्के हो जाते हैं।
सर इसके बाद क्या करें रिवीजन में? रिवीजन में इसके बाद लीजिए आप कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, कॉन्ट्रैक्ट जो कि आप कर लीजिए। सर कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बहुत सिंपल सा चैप्टर है, ये फटाफट से निपटाइए। इसमें से सवाल आने के चांसेस है या नहीं तो मैं बता दूं। इसके बाद एक है प्रोसेस, प्रोसेस अकाउंट। तो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट और प्रोसेस अकाउंट में से कोई भी एक सवाल आता है और कई बार बाय चांस दोनों आ जाता है, तो बच्चा बोले एक छोड़ दे तो चल जाएगा, भाई ऑप्शन में नहीं आता, हो गया तो प्रोसेस दे दिया, हो गया तो कॉन्ट्रैक्ट दे दिया, ऐसे सवाल आते हैं उसमें। तो मैं सभी का रिवीजन वीडियो जो मैं बोल रहा हूं ना, तो मुझे याद है कि मैंने सिलेबस तो कंप्लीट कराया, लेकिन कुछ ऐसे टफ टफ बच्चे टेन ईयर में से क्वेश्चन कर रहे हैं, कुछ कुछ डाउट्स आ रहे हैं, तो वो सारे डाउट्स मुझे पता चले हैं। तो उसको मानते हुए मैं एक क्वेश्चन आपका इसका करा दूंगा, एक क्वेश्चन मैं इसका करा दूंगा। इसके अंदर हर टॉपिक का एक क्वेश्चन, इसके अंदर दो टॉपिक है, एक स्टोर लेजर है, एक आपका EOQ with maximum minimum level, एक क्वेश्चन इसका करा दूंगा मैं। बाकी मटेरियल हमने बहुत अच्छे से किया है, उसमें नो नीड टू और ज्यादा एक्सप्लोर करने की आपको जरूरत है, वो आपके सारे क्वेश्चन देखोगे टेन ईयर के भी आराम से हो रहे होंगे। कॉन्ट्रैक्ट का एक क्वेश्चन मैं करा दूंगा, एक क्वेश्चन मैं प्रोसेस अकाउंट का करा दूंगा साहब। प्रोसेस अकाउंट के अंदर कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, वैसे दो तरीके हैं इसके अंदर, एक हमारा इक्विवेलेंट मेथड वाला था जिसके अंदर डब्ल्यू आई पी था, और एक था हमारा सिंपल वाला। तो इक्विवेलेंट मेथड वाला बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, एग्जामिनर उसी से पूछता है। मैं अभी ऑनर्स की बात कर रहा हूं सिर्फ ये, ठीक है ना। तो ऑनर्स वालों में इक्विवेलेंट मेथड हाईली इंपॉर्टेंट है, इसकी प्रैक्टिस करें, इसको बिल्कुल भी ना छोड़ें, मेरे हिसाब से आएगा। और पिछली बार के पेपर में भी आया था, आप देख सकते हैं उसको। इसके बाद हमारा आगे आ जाएं, आगे कौन सा प्रोसेस के बाद अगला चैप्टर कौन सा उठाएं सर, कौन सा उठाएं, मशीन आवर रेट, हाँ, या इससे पहले लेबर ले सकते हो आप, बहुत सिंपल सा चैप्टर, इसमें से सवाल आएगा, ऐसा मत समझिए, हल्का चैप्टर मत समझना इसे। लेबर, और लेबर के बाद आप ले सकते हैं, अगर मैं बात करूं ना तो मेरे हिसाब से ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन ज्यादा आसान है। तो ये ऐसा है ना ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन कि आप आधे घंटे बैठेंगे और या एक दो क्वेश्चन सवाल अच्छे से करेंगे तो हो जाएगा। ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन के बाद आपके दो चैप्टर बचते हैं, that is machine hour rate और एक service cost. Service cost, machine hour rate और एक क्या, service cost. Machine hour rate की अगर हम बात करें तो ये भी हाईली इंपॉर्टेंट है। अगर ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन हुआ तो ये नहीं आएगा, इसके बदले ये आएगा। अगर ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन, अगर ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन नहीं आया तो दोनों आ सकते हैं, दोनों। अगर ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन आ गया तो सर्विस कॉस्ट आ जाएगा उसके साथ, ऐसे कॉम्बिनेशन वो कर लेते हैं।
अब इसके साथ थ्योरी की बात करें तो बच्चे बोलते हैं सर थ्योरी बताओ, तो मैं बताऊं थ्योरी आपके कम से कम 30 से 40 नंबर का आपके एग्जाम में थ्योरी आएगा, तो बच्चे थ्योरी को बिल्कुल भाई ना छोड़ के जाएं। 30 से 40 नंबर का थ्योरी आएगा, मतलब मान के चलो 40% थ्योरी आने वाला है, 40 से 45%। तो कुछ बच्चे सोचते हैं प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल एग्जाम में जाएंगे और बोलेंगे सर ये क्या हुआ, थ्योरी आ गया ये तो। और थ्योरी कैसे आएगा, ऑलरेडी मैंने फोल्डर में पुराने थ्योरी सारे मैंने करीब 25 से 30, 30 35 क्वेश्चन मैंने बना रखे हैं, उसी में से क्वेश्चंस आएंगे आपके। आप उस क्वेश्चंस को पीडीएफ देखिए और पीडीएफ देख के आप कर सकते हैं, और उसको मैंने एक्सप्लेन भी किया हुआ है पूरे बुक के थ्योरी को, एक बार और भी यहाँ पे एक घंटा लगा के पूरा मैं एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है सर। ये हमारा क्या है थ्योरी, ये हो गया हमारा थ्योरी का पार्ट। तो सर अगर जो बच्चा थ्योरी कर लेता है और इन चैप्टर को कर लेता है, उनको मतलब कि वो बहुत अच्छे नंबर से पास आउट हो सकता है। कुछ चैप्टर जो कि मैंने अभी नहीं इसके अंदर डिस्कस किया, उस चैप्टर को इसलिए डिस्कस नहीं किया क्योंकि अभी आपका हुआ नहीं। अब प्रैक्टिस कैसे करना है, देखो आपके पास समय कितना है, आपका 15 को एग्जाम है, आज क्या तारीख है भाई, 8 है, 8 आज भी आप मान के चलोगे, 8 9 10 11 12 13 14 15, 15 को एग्जाम ही है और हमारे 6 1 7 दिन मान के चलो, 7 दिन और 7 रातें और आज का थोड़ा सा मान लो जो भी है, तो उस तरीके से आपके। अब मैं यहां बात करूं यहां पे तो पढ़ना तो आपने ही है, अभी जॉब वगैरह जो बच्चे पढ़ कर रहे हैं कि जॉब कर लेंगे फिर कर लेंगे, तो भाई उसके लिए तो भाई मैं क्या कह सकता हूं, मजबूरी भी हो सकती है और मैं ऐसे भी ना बोलूं कि वो बच्चा कुछ नहीं कर पाएगा और दिक्कत होगी, मजबूरी भी हो सकती है, उसमें हम कुछ कह नहीं सकते। लेकिन हाँ, अब प्रैक्टिस करने के लिए मैं बताऊं तो ये वाला और ये वाला वन डे इनफ है भाई साहब, इनफ है वन डे। जिसने बिल्कुल कुछ नहीं करा वो 2 दिन लगा लो भाई, जिसने रिवीजन कर रखा है, मैं तो कहता हूं वन डे क्या आप 3 से घंटे में कर लोगे, कॉस्ट शीट देखोगे फटाफट और उसके बाद फिर रिकंसिलेशन देखोगे, 2-4 रिकंसिलेशन एक दिन में आराम से खत्म होगा, कंफर्टेबली खत्म हो जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं मटीरियल और कॉन्ट्रैक्ट, 1 डेज या मैक्सिमम 1.5 डे। और जिस बच्चे ने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा हुआ भाई साहब, मटीरियल को पूरा दिन दे, 2 दिन दे दे मटीरियल को, कोई बुराई नहीं है, क्योंकि इसमें से क्वेश्चंस आने हैं और आसान है। जिसने पहले से पढ़ रखा है रिवीजन में 1 से 1.5 दिन दे, और 1 से 1.5 दिन का दिन का मतलब ऐसा नहीं कि 8-8 घंटे देने हैं, ज्यादा से ज्यादा 4 घंटे इनफ है, ठीक है। इसके बाद प्रोसेस की बात करें तो प्रोसेस को आप एक दिन दे सकते हो, क्योंकि इसके अंदर आपको बार बार परेशान करेगा इक्विवेलेंट मेथड। यार वो तो था, कुछ तो था, ऐसे हुआ ऐसे हुआ, तो एक दिन अच्छे से देना है इसको। इसके बाद रह गया भाई साहब लेबर और ओवरहेड, एक दिन खत्म हो जाएगा, एक दिन में कुछ है ही नहीं। लेबर में क्या है, फॉर्मूले हैं 3-4, आपका हेल्थ से रोवन का प्लान है और टर्नओवर रेट है।
जो कि इजीली हो जाएगा। इसके बाद मशीन आवर और सर्विस कॉस्ट को वन डे के अंदर कंप्लीट करें, और देखा जाए तो एक दो तीन और ये हमारा चार हो गया, पांच छह साढ़े छह सात दिन जो हमारे टाइम बचे हैं इन ड्यूरेशन में ये चैप्टर कर लीजिए। साथ के साथ मैं थ्योरी को जो बताता जाऊंगा वो थ्योरी भी करते जाएंगे आप। अब रह गया मिसलेनियस चैप्टर जो कि पेंडिंग रह गया, उस चैप्टर को आप मेरे साथ साथ कर लेंगे और इतना ही मैं करवाऊंगा, उसके अंदर होमवर्क वगैरह का कोई चक्कर नहीं है कि एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आप आराम से कर लेंगे, क्योंकि वो इतना इंपॉर्टेंट चैप्टर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, अब देखो एग्जाम में आ भी सकता है नहीं भी, मैं ये नहीं कहूंगा कि बिल्कुल छोड़ के जाओ, नहीं करना है, ऐसा नहीं करके जाओ, कोई फायदा नहीं है। एक जर्नल एंट्री वाला है, लेकिन ऑप्शन में आपको कुछ ना कुछ मिलेगा, तो हम उसकी बात अभी करके आपको टेंशन नहीं देना चाहते। पहले जो हमारे पास हो रखा है पहले इसको आप अच्छे से करेंगे इस तरीके से, और जो अलग से चैप्टर है मैं कल से लेके आऊंगा, कल दिन में भी मैं रिकॉर्डिंग करूंगा, आपको परेशान नहीं करूंगा कि लाइव क्लास में आ जाओ देख लो और फिर आप बैठे रहोगे। मैं कंक्लूड करके एकदम रिकॉर्डिंग करूंगा एक एक घंटे की, मतलब चार चैप्टर है तो मान के चलो छह घंटे की मैं वीडियो बनाने वाला हूं और छह घंटे में वो चारों चैप्टर समाप्त हो जाएगा पूरा, ठीक है, जिसको आप फटाफट से वन एक्स टू एक्स पे जैसे भी देखना है आप देख सकते हैं। क्लियर? तो ये हमारा एजेंडा है, जिस एजेंडे को आपको भी समझना पड़ेगा।